पाँच साल पहले सांप के डसने से जिसकी मौत हुई थी, अब वो लौट आया है। साल 2017 में जिस बच्चे को सांप ने काटा था, अब उसे गंडक नदी में प्रवाहित कर दिया गया था। अब अचानक ही इस लड़के की जिंदा होने की खबर सामने आ रही है। छपरा का ये मामला है जो कि सुनने में थोड़ा फिल्मी है, लेकिन एक माँ ने जब ये दावा किया है तो फिर इसे झूठा मानना भी थोड़ा मुश्किल हो रखा है। आखिर कैसे पांच साल पहले किसी बच्चे को सांप काटेगा, वो दुनिया छोड़कर चला जाएगा और अब इतने साल बीत जाने के बाद उस माँ को ये पता चलता है कि उसका बेटा जिंदा और सही सलामत है। तो अब वापस उसे घर लेकर आ चुकी है, लेकिन वो अपना नाम भी नहीं बता पा रहा। क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आई है, हम आपको आगे खबर में बताएंगे, मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे।
SK Mandal group of institutions nursing, paramedical, pharmacy और मैनेजमेंट पाठ्यक्रमों के लिए मुफ्त ट्रेनिंग का अवसर लेकर आया है। छात्र ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए www.skmgi.in पर जाएं तथा ऑफलाइन आवेदन उपलब्ध है SK Mandal group of institute के किसी भी संस्था या हिंदुस्तान मीडिया के पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर या गया के कार्यालय में। आवेदन शुल्क मात्र दो सौ रुपये है और फॉर्म जमा करने की अंतिम तारीख है तेरह अगस्त दो हज़ार बाईस। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें।
शायद ऐसा फिल्मों में ही आपने देखा होगा जहां कोई लौट कर वापस आता है। एक बार जिसकी जान चली जाती है उसके लौट के आने के आज तो दूर की बात, लोग सपने में भी उसके वापस आने की कल्पना नहीं कर पाते। लेकिन अगर ऐसा हो जाए तो इसे चमत्कार नहीं कहेंगे तो फिर क्या कहेंगे। छपरा में वही हुआ है। जी हाँ, चमत्कार हुआ है, वो भी ऐसा जिसे सुन हर एक इंसान खुद को रोक नहीं पा रहा है उस बच्चे को देखने से, जो कि पांच साल पहले मर चुका था, लेकिन अब वो सही सलामत घर वापस लौट आया है और वो भी उसकी खुद की मां ने दावा किया है। मामला बिहार के सारण जिले के सरैया थाना क्षेत्र के फेनहारा गांव के है, जहां से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। और सोचने वाली बात इसीलिए है क्योंकि खुद एक मां ने अपने मृत बच्चे के लौट आने का दावा किया है। पांच साल बाद एक लड़का अपने घर लौटा है। साल 2017 में सांप के काटने से बच्चे की जान चली गई थी और अब ये उस बच्चे की मां कह रही है कि बेटा उसका पांच साल तक यूं ही भटकते रहा। लड़के के लौट आने की खबर सामने आने के बाद महिला के घर पर गांव वालों की भीड़ इकट्ठा होने लगी है बच्चे को देखने के लिए। पहले की फिल्मों में भी ऐसा कम ही होता था जहां बेटा मां से बिछड़ जाता था, फिर वो कई सालों बाद अचानक घर लौट आता था और माँ उसके शरीर के निशान से उसे पहचान लेती थी कि वो उसी का बेटा है। लेकिन वहां बेटा गायब होता था। पर छपरा की जो कहानी है वो थोड़ी अलग इसीलिए है क्योंकि यहाँ बेटा गायब नहीं हुआ है बल्कि उसकी जान चली गई थी।
और पांच साल पहले दुनिया छोड़कर जाने वाला अब लौट आया है तो लोग ये सुनकर आश्चर्यचकित भी हो रहे हैं। बता दें दरअसल पांच साल पहले गांव के हरेंद्र महतो के छह साल के बेटे कृष्णा की मौत हो गई थी। एक पेड़ के नीचे वो खेल रहा था, तभी कृष्णा को सांप ने काट लिया और उसकी जान चली गई, जिसके बाद उसके शरीर को परिवार वालों ने केले के तने पर बांधकर गंडक नदी में प्रवाहित कर दिया था। पांच साल पहले अपने छह साल के बेटे को खोने का गम वो मां आज तक आज तक नहीं भुला पाई थी और अब वो अपने बेटे के लौट आने का दावा कर रही है, जो कि अब ग्यारह साल का हो चुका है। महिला का दावा है कि किसी ने उसे जानकारी दी कि उसका बेटा जिंदा है, तभी से उसकी तलाश जारी कर दिया था और अब जाकर बच्चा इसवापुर के विशनपुरा में मिला है। तो सुनीता देवी ने अपने बेटे को घर वापस लेकर आ चुकी है। फिलहाल बच्चा कुछ भी बोलने से साफ मना कर रहा है, यहाँ तक कि अपना नाम भी ठीक से नहीं बता पा रहा। उम्र ग्यारह साल जैसी ही है। साथ ही माँ का कहना है कि खाना पानी नहीं मिलने से, परिवार का साथ नहीं होने से, अच्छी परवरिश नहीं मिलने से बच्चा डरा हुआ है। पाँच साल से भटकने वाले बच्चे का हाल क्या होगा ये आप सोच सकते हैं। ऐसे में बच्चा दिमागी हालत से भी कमजोर हो चुका है और शरीर से भी। इतना ही नहीं बल्कि गांव वाले महिला के दावे पर अब सवाल भी उठा रहे हैं। तो उसका कहना है कि उसके बेटे के शरीर पर जो भी निशान थे वो आज भी मौजूद हैं। कई निशान को देखने के बाद उस माँ को यकीन हो गया है कि उसका ही वो बेटा है जो कि पांच साल से भटक रहा था और अब वापस घर लौट आया है। तो वहीं गांव के कुछ लोग बच्चे को महिला का बेटा मान रहे हैं, तो कुछ लोगों का कहना है कि महिला अंधविश्वास और पुत्र मोह में ऐसा कहने को मजबूर हो चुकी है। तो वहीं महिला का पति असम में नौकरी करता है। देखने वाली बात यह होगी कि क्या वो भी महिला की बात मानता है, अपने बेटे को पहचानता है या नहीं। बाकी अब इस इसे चमत्कार कहें या फिर बेटे के प्यार में डूबी माँ का अंधविश्वास, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं। बाकी इस मामले में आगे जो भी जानकारी निकलकर सामने आती है हम आपको जरूर बताएंगे। तब तक बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहे Janta junction. Camera handle Vishal कर रहे थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।